अनिल जी, जो बात चल रही थी, जो आपने बताया काला ऊसर, सफ़ेद ऊसर, उसके बाद में किस तरीके के पोषक तत्व होते हैं, कैसी जांचें होती हैं।
जी हाँ।
अब इन सब के बाद में जब मिट्टी की जाँच हो जाती है तो एक रिपोर्ट जो किसान को दी जाती है, जिसे हम सॉइल हेल्थ कार्ड के नाम से जानते हैं, इस सॉइल हेल्थ कार्ड में क्या-क्या कुछ लिखा होता है जो किसान के लिए उपयोगी होता है और उसको ठीक तरीके से समझ में भी आए, थोड़ा छोटे में इसको बताएँ।
जी हाँ। जी हाँ। बिल्कुल। नीतीश जी, जो मिट्टी की जो प्रयोगशाला में जांचें, विभिन्न प्रकार की जांचें होती हैं और उन जांचों के जो परिणाम हैं उनका सॉइल हेल्थ कार्ड में एक तरह से संकलन होता है।
जी।
उसके विभिन्न जाँच परिणामों को सॉइल हेल्थ कार्ड में दर्शाया जाता है। तो इसमें मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि मिट्टी की जाँच के दौरान कौन-कौन सी जांचें प्रयोगशाला के द्वारा की जाती हैं। इसमें मिट्टी का पीएच, पीएच की जाँच होती है, विद्युत चालकता की जाँच होती है।
जी।
इसके अतिरिक्त मिट्टी में कितना जैविक कार्बन है या ऑर्गेनिक कार्बन है उसकी प्रयोगशाला में जाँच की जाती है। उपलब्ध फास्फोरस, उपलब्ध पोटाश, इनकी जाँच होती है।
अच्छा।
ये प्रमुख मुख्य पोषक तत्व होते हैं।
ठीक।
इसके अतिरिक्त सूक्ष्म पोषक तत्वों की भी मिट्टी में जाँच की जाती है। इनमें जिंक या जस्ता, आयरन या लोहा, तांबा, मैंगनीज और सल्फर, इन सभी की प्रयोगशाला में जाँच की जाती है।
जी।
और एक सामान्यतः ये पाया गया कि जस्ता और लोहा की कमी ज़्यादा पाई जाती है।
जी हाँ, बता रहे थे आप।
तुलनात्मक रूप से तांबे और वो मैंगनीज के तुलना में जस्ते और लोहे की कमी अधिक पाई जाती है।
ज़्यादा पे जी।
इसमें इन सभी का संकलन होता है और संकलन इस प्रकार से होता है कि किसान उसको अच्छी तरह स्वयं पढ़कर समझ सके।
ठीक है, उसको एक तरीके से मोटा-मोटी समझ में आ जाता है कि मेरे लिए क्या चीज़ें आवश्यक हैं और क्या चीज़ें अनावश्यक हैं, क्या मुझे करना है।
हाँ।